नमस्कार योगो ग्यालेक्सी प्रदेश नीविल्स सही सूचनार अप्रोस्ट अबिसलेशोर सही तुपस्तित भायकासों सुर्वात्मा है लाइज कॉंग्रेस को प्रदेश दुई समीतिक मतदान को विशायलाई लियर दुई समह बीच बेवाद मतदान भोली का लागी सर्यो प्रदेश एक मा मावबादीले निर्वाचन बाट पधारिकारी छान्मे सुर्केत मा बोक्सी को आरोप मा महिलालाई पईताला चटाउने दुई धामी र एक पुजारी पक्राव अधालत माट चार दिन को मैध थब गरी अनसंदार प्रक्रिया सुरू काली गंड की बाट बालुया निकालन नधिये पची पर्वत मालधूंगा स्तीत माजी वस्तिका मानिस को बीचल्ली प्रहरी भन्छ नधी दोहन रोक्ना सफलता मिल्यो राज सिर्सिया सुका बंदरगा हमा बीग्रिये को तौल पुल नव बनाई दया ब्यापारी लाई अतिरीक्त शुलका को भार मर्मत का लागी भारतिय वेवस्ताथ पक कंपनी उदाशिये अब निउस बिस्तार मा निपाली कॉंगरिस को प्रदेश दुमार न्यत्रतो चायन का लागी भुली बिहान मात्रही मत दान हुने भाय कुभ शा विवाद का कारण पठक पठक समय परिवर्तन करिये को थियो मतादान आजय गरने वा भोली भिहान गरने भन्टरिय विशामा दुई पक्षबी च बिवात समेत भाय को थ demandé दुई पक्षबीच को विबाद के एक कारण आज मतदान होना नो सकेको हो। येसो की भिहाना दोस बजे को लागी तो कियेको निर्वाचन तयारी नपुगेको भंदेई 201 बजे को लागी सारी एको थियो। प्रदेश मा सभापती उपसभापती महामंत्री तथा एक महिला सही तिन सह महामंत्री पद र सदश्यक लागी निर्वाचन हो दैशा। प्रदेश मा प्रदेश एक मा निर्वाचन होने भाएको थियो। सुर्खेत मा बोक्सी लागेको भंदेई महिलाला खुटा को पईतला चटाउने दुई धामी र एक पुजारी करे तीन जना पक्राव परेकाशन। सुर्खेत को लेक बेशी नगरपाली का सिमले मा गयवाली को कूल पुजा मा सहभागी बाके खजुरा की एक महिलालाई बोक्सी भंदेई और मानविय ब्यभार करेको थियो। दुई जना धामी ले महिलाला कुटपीट करने खुटा चटाउने कपाल तानने जस्ता और मानविय ब्यभार करेको भंदेई प्रहरी ले उन्हीरूलाई पक्राव करेको हो। पक्राव पर्ने मा पुजारी, बिरेंद्र नगर, सुब्बाकुना का भूपेंद्र ग्योवाली, धामी हरू बराहा ताल गाउपाली का का मिलन ग्योवाली र बिरेंद्र नगर का भौक्ती ग्योवाली र हैका शनुदू पक्राव परेकालाई मुलुकी अपराद सम्हित आनोसार कारभाई प्रक्रिया का लागी अदालत बाट चार दिन को म्याद थाप करी अनुस्तनदार प्रक्रिया अगी बढ़ाईएकोचा उनिहरुलाई अपमान जनक तथा अमानवियक शुर गरेको प्रमाडित भायमा पाच बश्चा समक्काईद र पचास हजार रुपईया सम जरिवाना हुने बेपस्था आशा पिरित्महिला खुलन नमाने पनी सार्वजनेक ठाउमा भायका अमानवियक खटनामा राजियम्माउन बश्चन नमिल्ले भायकाले कानुन अनसारकार भाय प्रक्रिया अगी बढ़ाईएको प्रहरीले जना आएकोचा बागलूं संग सिमाज जोडियक को परवत को माल धुंगा मा योटा माजी बस्ति शा काली गंड की को तीर मा रहेको येस बस्ति मा बसबास करने मानी सरुको आमदानी भने केई काली गंड की बाट बालुआ संकलन करेर बेचनु हो तर प्रहरी प्रसाशनले नदी बाट बालुआ जिकन रोक लगाए पची उनिहरको रोजी रोटी खोशी एकोशा बालुआ केई भर्मा घर खर्चा चलाओ दे आएका उनिहरको जिवने आपन थप कोस्ट कर बने कोशा केही दिन देखी माजी वस्तिका मजदूर हरू कहीले परवत तकहीले बागलुँग धायर है काचन। नगरपालिकार प्रसाशन कार्यले अपगी उनिहरूले गरी खाना दिना आग्रह गरी रहे काचन। क्राशर वेवसाईलाई रात्मा मेशीन लगायरा नदी दोहन गरना दिने प्रसाशनले नदी जन्ने पदार्था हाद दे जिर्ण न दियेको उनिहरूका आरोप्छा। याहाका मजदूर ले ती समु बर्ष देखी कालिगंड की नदि बाठई बालुआ झीकेर आफणो दिन चर्या चलांदे आयका छन। अन्नको जोहोगर्नी स्वास्ते उपचार देखी आपना संतानले पढ़ाउने उर्काउने सबे खर्चा इहीं बालुआ कई भर्मा मुदे आयको छा। जसो तसो बसनका लागी सानो छाफर को जोहोगरे का उनिहरुचंगा न खेतीको लागी जमिन छा न रोजगारीको लागी अन्नी अभिकल पनें। सर्बोच अदालत को अंतरीम आदेशले काली गंडा की नदी बाट बालुआ, गेटी, धुंगा जस्ता नदी जनने सामगरी उत्खननमा रोक लगायको छा महीना पुगन लागे। नदी किनार मा बशेर बालुआले गुजारा चलाउंदे आयका मजदूरलाई भने बेला बेला सामनने अबरोध बायक निरुवाद बालुआ संकलन गरना दीएको छा। एती बेला भने प्रशासनले अदालत को आदे सबैले माननू परने भन्दे आदले बालुआ जिकेर परिवार पाल्दे आयका मजदूरलाई बालुआ संकलन मा रोक लगायको छा। थाज तरिकाल नीगाला पाऊन परे, भानि पर जानों मि भोदोः ना, हो यहां भोप अम सब्बहन मोचल कर िने कःते कर लो het SHAM में काली गंडकी मा हुने दोहन कारेलाई पोन रूप मा आफर्बले रोकन शफाल भायको प्रहरी प्रशासन को दावी मा नई स्थानी एतायार छैनन बरू प्रहरी प्रशासन काई मिले मतो मा नदी दोहन भायरएको उन्हेरुको आरोप छा दैनिक धुंगा गिट्थी र बालुआ बोकेरा ओहर दोहर गरने टिपर र राजमार को छेव मा थुपारेको बालुआ ले रात मा नदी उत्खन भायरएको पुष्टी गर्शा ज्यालिक्सी फोके का लागी परवद बाठ सुमन जंग ठापा को रिपोर्ट बैदेशिक ब्यापार लाई सहज बनाई निर्यात प्रवर्दन गरन परसा को स्रीष्टी आश्टोखा बंदर गहा संचालन मा लियाईये को हो तरह तेही बंदर गहा को तौल पुल पटक पटक बिग्र दा पनी नेपाली ब्यापारी ले नोकसानी बेहुर नू परी रहे को छा बंदर गहामा भायका दुयोटा तौल पुल मदे योटा बिग्रिये को लामो समय भईस्तक दा पनी बनाई ये को छाईना जसका कारण भारत र तेस्रो मुलकबाटा आका समान लूर पहय का कन्टीनरली लामू समयः पर्खनु परेको छा नेपाल का लागी तेश्रो मुल्क बाटा भारत को कोल्कता विसाखा पत्टानम अलदिया लगात का बंदर बाटा, माल बाखाक, रेल मार्फत, बिर्गांज को सिर्षी या बंदर बाः बाटा हुँदेई, माल सामान सहित का कंटेनर नेपाल बितरी छ olde तरक गोदाम मा वित्रियेका कंटेनर को समय में तोल निर्धारन हुना नसक्दा, व्यापारीले माल सामान गोदाम में थनकाउन उपरने बाद देता छा। जसका कारण उनिहरलाई समय रा अतिरिक्त सुलकको बाहरत पियेको छा। सुखा बंदरगा व्यवस्थापन को जिम्मा भारतीय कंपणी प्रिस्टिन भ्यालीले लिदेय आयको छा। कंपणी ले आफ्नो फाइदाको लागी लाम समय सम्मा बिग्रेको उपकरण मर्मत नगरेको व्यापारीको गुनासो छा। येउटा मात्रे तौलपूल संचालानमा ल्याउंदा धेरै मालबहाग ट्रक तथा कंटेनर पार्किंग में पालो पर्खेर बसनुपर ने बातेत छा। बंदरगा हाले पार्किंग बापक पनी प्रती साधन दैनिक 400 रुपिया उठाउंदे आयको छा। तौलपूल मां धेलाई हुँदा व्यापारीले डिटेंचन चार्च पनी तिर्मपर छा। तौलपूल लगात का उपकरण को ब्यवस्तापन मा आफुहर गंबी रहेको दाबी गर्चा। यवटा तौलपूल बिग्रिय पनी सेवा प्रभाम मा ठूल समस्य न रहेको उसको बनाई चा। जो हम लोग शांको पूरी रिपोर्ट लेते हैं और काटे से जो हमारे जितना वेवेंट होना होता है उसको पूरा कर दिया जाता है जितने गाड़ियां सारी वेट करा दी जाती हैं। और काटे की कारण से कोई भी गाड़ी रुखने रहे हैं। उसको हम लोग जो हैं। महापे अपनी सिगूरेटी गाड़ लगाते हैं। उसको संचालित करते हैं। उससे ऐसी कोई स्तीत नहीं उत्परमुती है। बंदर गाहा वित्र बीसीयन गोदामबाट बोराबंद सामान मल, आयरन को दोलो, बटमास, चामल, चीनी रा खुला गोदामबाट, फलामजनने अउदगी कचा पदार्थमा, MS बिलेट, स्पंज, HR क्वायल लगात का सामान ट्रक तथा ट्रेलर मा लोड गरी जान्सपास कर दैनिक 120 बंदा बड़ी ट्रक कंटेनर निस्कन पर्नेमा एवटा तालपूल बिग्रिदा अशियोटा गाडिको मात्र जान्सपास सम्बाबन छ, अन्ने डुवानी साधन लाममा बसेरा दिन भर कुर्ण पर्छ, यसले नेपाली ब्यापारीरा सहरी दनिलाई, दोहरो सुलक तिरुपने बाद्देता बड़ायको छ, ग्यालेक्सी फोकेका लागी बिर्गंज बाट जीयालाल सहा को रिपोर्ट ग्यालेक्सी प्रदेश नियुद जारी सो, अहले लाई ब्रेक ब्रेक परची बाकी नियुँज बागलूंको तारा खोला गाउपालिकाका देहरे जन सकती डुंगा खानी बाट जिविक को पारजन गरछन स्थानिया सरकार ले तिहांका खानी बेब स्थापन करना और पालिकाको आंतरिक आयाश्वात मा समेत टेवा पगोश्ट भानेरा किही खानी दर्ता समेत करेको छा तरा सोंग्र प्रदेश बाट बननू पर्ने र निर्देशित होनू पर्ने अइन कानू न बंदा आर्थिक संकलन में समस्यार रहेको स्थानिया सरकार का प्रतिनिधीको गुनास रोचा बागलुंकोर तारा खोलाका ढुंगा खानीमा ढुंगा कुदेर जीवन गुजारा चलावदे आयका इस्थानिया अहिले बिजुलिभार्ट चलने मेसिन लगाएरा आकर्सक स्लेट ढुंगा कुदी रहेका देखिन छन। बेक्तिकुन नीजे जगामा त्याहाका इस्तानेले स्टलेट उद्योक चलाई रहेका छन। खानीमा काम गर्ने मजदुर समेत तारा खोलाको ढूंगा खानी बाच रामरो आमदानी गरीको बताऊंचन। छेटो छरी तो आये आर्जन को मादेम देखे काऊनी हरू आफना पूर्खाले गरी रहेको परामपर आगत पेशा बदे लियेको मताऊंचन। इस्तानियो सरकारले खानी बेविस्तापन गर्ना दस ओटा जती ढूंगा खानी दरता गरीको शा। इस्तानियो तहको कारे बिदिने निर्माड गरी उनी हरुलाई करको दायरामा ल्यावनी काम भएको छ। जस्पाट बार्शिक पचास देखी 60 लाख राजसु संकलन हुने गाउपालिगाको अनुमान छ। तारा खुलामा उत्पादन भएको स्टेल गाउंका घर छाउना मात्र न भएर कारफांडूं पोखरा बुटपल लगाहत का ठाउमा आलिसान महल सिंगार न समेत निर्याथुनी गरेको शा। इस्थानियोकू नीजी जग्यामा खानी सन्चालन भई रहेको तारा खुला कू ढूंगा खानीमा तीन से भंदा बड़ी इस्थानियोली रूजगारी पायेका छन। यो गाउमा तार खुला गाउं पालिकामा सरकारी जग्यामा समेत प्रस्त तर धुंगा खानी छन। तेसको बेविस्तापन गर्न गाउं पालिका का तर्फबाट पहल अगी बड़ेको छ। इस्ताणीय सरकार संचालन अएन 2004 तर अनुसार धुंगा गिटी जस्ता खानी जन्य बस्तुको सर्वेट छड उत्खनन तथा उपयोग को दर्था अनुमती नविकरन खारेजी र बेविस्तापन को जिम्मा इस्ताणीय तखलाई छ। तर बागलूंका इस्ताणीय तखले संच सरकार बाट अनुमती नपाउदा धुंगा खानी बेविस्तापन र परिचालन को काम गरना पायका छ। तर खोला का इस्ताणीय ले नीजी जग्यामा उत्पादन गरी रहे का डुंगा वेविस्ताई की साबले बजार निकासी भई रहे कुछा तर कानुन अवाबमा राज्जेले इस्पाचल लावली ने सके कुछाई नुमती खानी बेविस्तापन का लागी बात बर अड़िय पाउं थे बजेट का लागी सदै केंद्र सरकार को अनुधान कुर्णू पने इस्ताणीय सरकार को बाद देता पनी हट ने थियो ग्यालेक्सी 4K का लागी बागलूंग बाठर रामसुबेदी को रिपोर पुरातवाध्व विभाग्ली दोयलेक्को कोद गड़ी उतखाननेन मा रोग लगाये को छा पूरातवध्व विभाग्को श्पिक्रिती बिना संपधा भीत्रककोने पनी कामगुरन ना पाईने भाई पनी सम्रक्षाडख गरन भन दे नारेण नगरपाली काले उत्खननन को काम अगी पड़ायको थियो बेभागले पत्राचार गरी उत्खननन को काम रोकन आदेश दिये को हो अगरी ने पत्राचार मार्फत कार्या रोकना लाई बहनिशकी एको सुन्न मा आयको छो अवचाई थक आमीले देखेको कुरा दिभाग समक्षे प्रस्टता का साथ राक्षों रयो यो शुदार गर्दा राम्रों उन्चा वन्नी सुजार स्थ आमीले आम्रों प्रतिवेदन म अगर्पाली काले संपदा सम्रक्षाण का नामा तीन बोर्सको अवधी मा 86,32,000 रुपयां खर्चिये को सुन्न मार्मत का लागी पतक पतक अनुरोद गर्दा पनी सुन्वाई नभाय को भंदे नगर्पाली का आफ़े सम्रक्षाण मा लागी को हो चाहिने के नभीगारों महन्नो बाजे भिद्रकों सम्रक्षाण मनी आमिली प्रिकार आथे नूँरोद आमिले इतियांस कोद गड़ी जाने इतियांस मही मलाप जाने रौस तेसको लाम इतियांस रौस वन्ने उद्देशरी का लागी रागो जों रण बाहदर स्थाहा का पालामा बनेको हुना सकने अनुमान करिये कोछा बडो ताम धाम का साथ स्रिला न्याश्ट भाई का धेरे आयोचना को निर्मार कारिया सरकार परिवर्तन संगे ठपप प्राय हुने करे कोछा तेस मदेको एखो दोलखाको भीमेशो नगर पालेकाको डांगडूंगे डाड़ावा प्रस्तावित अंतरास्टेयस्तर को चलचीतर नगरी बेश्त्रुएत आयोजना प्रतिवेदर डिपी आर तयार करे चार बर्स अगी स्रिला नाश्ट भाई को सो नगरीमा बीजुलीका कीही खमबा ठड़ी एकार्शन बने प्रवेश का लागी 6 किलोमेटर स्रड़क को काम मात्र भाई को छा फिल्म सीटी को संपूर्ण संग्रचना निर्माड का लागी 36.25 हेक्टर जमिन आउस्टेक परने डिपी आर प्रतिवेदर मा उल्लेक्षा तर मुख्य संग्रचना बने 9.61 हेक्टर छेत्रफल मा बनने शा डांगडूंगे मा रएको सती देवी दादर सामुदाइक बन का उपबक्ताले फिल्म सीटी का लागी आउस्चेक जगा भगादिकार दी सके का छन तालिम हल, रेस्टुरेंट, सुचाना केंद्रा बन्च, दू यटा बलोग साइं, गेस्ट हास्कुरूप मा प्रवगर्नी गरी तेव संग्रचना ये आर्थिवर्चना त्यार बन्च बागमती प्रदेश सरकार काई 111 मा बिमेश्वर नगर पाली काले पनी चालू आर्थिक बजेट मा गेट, पाउना घर, हल्ला गायत का संग्रचना निर्माण का लागी साडे थीन करूर रकम बिनियोजन गरेको छा, येसको टेंडर समेथ बही सकेको छा निर्माण उनसके यो फिल्म सिटी बिशोके सबे वन्दा उच्च इस्थान मा रएको दाबी गरियेको छा प्रस्ताबित फिल्म सिटी निर्माण उने डांगनुगे डाडा 2800 मीटर देखी 3400 मीटर समको उचाईमा छा तरह सरकार को प्राथ्थमिकता माना परेबची इस्थानिया मात्राईन चल्चित्र कर्मियर पनी निराश्चन प्राकिर्तिक संदरियेले परिपोन यो छेत्रमा इम्श्रिंखला मात्राईन योदमा जरने हिऊं बसंतर रितुमा फुलने पिविन्न प्रकार का गुराश, समथर जमिन, समसी तोष्ण गासे मैदानले समेथ मन लोब्याँँचा ये स्चेत्रमा पाईने पचास प्रजातिका जिवजन्तुले आकर्शन थब बढ़ाऊँचा फिल्म सुटिंग का लागे 200 को नजर नेपाल को प्राकिर्तिक सौंदरियातामा अकर्शित बहिराय का बेला येस प्रकार का फिल्म सीटिले थप्टेवा पुगनेशा ये स्चेत्रमा पाईने प्रतिविदन अनुसार आयुजना को अनुमानित लागत दुई अर्भ 55 करोड रूपया चा नेपाली चलचीत्रों को गुणात्मक रा संख्यात्मक बिकास का लागी कोशेडूंगा साबीतु नसकने फिल्म सीटि नेपाल को अर्था तंत्रलाई सगाउने ये जनामा पनी बनना सक्षा ये फिल्म सीटि निर्माले दोलखा को परेटन बिकासमा समेद ठूलो फड़को मायान सक्षा गालेक्षी फोके का लागी दोलखा बाट दिलबादर केसी को रिपोट गालेक्षी प्रदेश न्यूज और जैजारी चो अहले लाइग पुनाप ब्रेक ब्रेक पची बाकी नियोज पची जिलह पर साशट कार्याले लेएग अनुगमन को थेओ अनुगमन का क्रमा धेरी जसू सरकारी कार्याले मा आधा मात्रे कर्माचारी समयमा उपस्तित होने को पहिद दियेकु कोस्त था लेखा नियंत्रक कार्यालाई प्रमुक मडी भद्रने उपाने सहीत अन्य कर्मचारी कारोलाई समयमा उपस्तित नभाय को भेटिये पछी प्रसाशन ले हाजरी रजिस्टर ने नियंत्रन माल लिये कुछा तेसे पची अमी जिल्ला समद्मय समीति को अन्य को गारले में भाय को है प्रसाशन ले बिहान अस्तवाद दोस्त लिखी एगार बजे सम्म पाच वुटा सरकारी कार्यलेमा अनुगमन करेको थिय। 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 क्यात्य। कार्यार अनुगमन करेको थिय। प्रय। झाल, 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 झाल